Raebareli में जनसभा के दौरान एक शख्स ने जब राहुल गांधी से शादी को लेकर सवाल पूछा तो राहुल गांधी ने कहा कि जल्द ही शादी कर लेंगे। तो जनसभा के दौरान कार्यकर्ता ने राहुल गांधी से शादी को लेकर सवाल पूछा और राहुल गांधी ने कहा कि जल्द ही शादी कर लेंगे। Raebareli की रैली से ये खबर निकलकर सामने आई।
पहले उसका जवाब दो। क्या जवाब है? सवाल क्या है भाई? क्या सवाल है? क्या सवाल है? अब जल्दी करनी पड़ेगी।
चलिए सीधा रुख करते हैं लखीमपुर खीरी से उमेश श्रीवास्तव हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं और अमित गंजू हमारे साथ जुड़ चुके हैं कानपुर से लाइव। सबसे पहले रुख करते हैं अमित गंजू का, कानपुर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अमित, अभी तक मतदान प्रतिशत क्या कहता है, क्योंकि 3 बजे का वोटिंग परसेंटेज अपने दर्शकों को हमने बताया और इस बार अभी तक के जो 3 चरण हुए हैं उसमें हम ये देख रहे हैं कि वोटिंग परसेंटेज कम दिख रहा है। इस बार का मतदान प्रतिशत क्या कहता है?
देखिए शिवम जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए तापमान बढ़ता जा रहा है और कानपुर का तापमान 40 को क्रॉस कर चुका है, मगर मतदाताओं को जोश कहीं से कम नहीं हो रहा। हालांकि कई ऐसी पोलिंग सेंटर्स हैं जहां जो वोट परसेंटेज कम है, मगर जिस जगह हम एक और जगह खड़े, मैं अपने कैमरामैन से कहूँ पीछे का दृश्य दिखाइए, और अभी भी इस पोलिंग सेंटर पर 50 को क्रॉस कर चुका है और ये दो अगल बगल दोनों एक साथ है, उत्तर प्रदेश टेक्सटाइल कॉर्पोरेशन और चर्म विभाग, दोनों में जहां तक कैमरे की नजर जा रही है आप देख सकते हैं कि मतदाता। आइए सर इधर आइए, सर वोट कास्ट किया कि नहीं?
जी, कर दिया मैंने।
क्या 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 मुद्दे हैं यहाँ के, पहले तो बताइए सर आप।
यहाँ के सभी लोकल मुद्दे हैं, जैसे कि हमारा रोड का काम नहीं हो पाता है, ठीक है, लाइट।
अच्छा अच्छा, युवाओं के क्या मुद्दे हैं, चलिए आपसे जानना, युवाओं के क्या मुद्दे हैं
युवाओं के मुद्दे पे बहुत बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है।
आपको जानकारी नहीं। अच्छा सब दिखाइए, पहले सीआई दिखाइए, वोट कास्ट किया कि नहीं? अरे सीआई दिखा दीजिए। देखिए ये मैं शीनम आपको दिखाना चाहूंगा, गर्मी बहुत है और अब फुटकर फुटकर 11 बजे तक लोगों ने बहुत वोट कास्ट किया। अभी भी अगर इस सेंटर की बात की जाए तो सबसे ज्यादा इसमें लगभग एक सेंटर पे 5660 और दूसरे में 4, यानी 10,000 दोनों के मिला के यहाँ वोट होंगे। और ऐसे में देखिए कैमरे की नजर में देखे जा सकते हैं सब लोग वोट कास्ट करके आए। मैं अपने कैमरे में देखो, आप लोग इस तरफ आइए, जो वोट डाल के आए इस तरफ आइए। ये देखिए, देखे जा सकते हैं गर्मी की चिंता नहीं की इन लोगों ने, वोट डाला, दिखाइए अपनी सियाही दिखाइए, सब लोग सब सियाही दिखाइए, आप लोग वोट कास्ट करके आए कि नहीं। देखिए चेहरे की हंसी और खुशी भी कह रही है वोट डाला कि नहीं। ठीक है, चलिए ठीक है, आप वोट डाल के आए कि नहीं? सब घर में डालें कि आप अकेले डाल के आए? देखिए शीनम, सबके चेहरे की खुशी है क्योंकि ये 5 साल तक इंतजार किया जाता है, धूप की चिंता लोगों ने की। हालांकि कानपुर की परसेंटेज 41 पॉइंट कुछ है, अगर हम 2019 की बात करें उससे कंपेरेटिवली Plus minus as it is है, क्योंकि लास्ट टाइम भी कानपुर में 52-53% था और अब की अगर बात की जाए 41% क्रॉस हो चुका है। जो आंकड़े हैं 3 बजे तक के।
और अभी और बढ़ेगा अमित, अभी और बढ़ेगा, क्योंकि होता यह है कि दोपहर के वक्त थोड़ा सा कम हो जाता है मतदान प्रतिशत और बाद में जब हम देखते हैं तो 4 बजे के बाद एक बार फिर से मतदान प्रतिशत बढ़ना शुरू हो जाता है। चलिए हमारे दूसरे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लखीमपुर खीरी से उमेश श्रीवास्तव, उनके पास चलते हैं। उमेश, वहां पर कितना मतदान प्रतिशत अब तक का हुआ है और साथ ही गर्मी कैसी है ये भी बताइएगा, क्योंकि कहा जा रहा है इस बार गर्मी पर भी बहुत कुछ डिपेंड कर रहा है, यानी कि मतदान करने के लिए लोग घरों से कम बाहर निकल रहे हैं। साथ ही मुद्दे क्या हैं जिन्हें ध्यान में रखकर चुनावी यहाँ पर वोटर्स जो है चुनाव मैदान में निकलकर यहाँ पर मतदान कर रहे हैं।
जी देखिए, लखीमपुर लोकसभा क्षेत्र को लेकर पोलिंग चल रही है। गर्मी तो प्रचंड पड़ ही रही है और पोलिंग परसेंटेज पर इसका असर भी देखने को मिल रहा है। 3 बजे तक नियर अबाउट 54% तक की पोलिंग हो गई है। अगर पिछली बार के आंकड़ों पर गौर करें तो 2019 के लोकसभा चुनाव में लखीमपुर लोकसभा क्षेत्र में नियर अबाउट 64% के आसपास की पोलिंग हुई थी और इस बार अब तक 3 बजे तक 53 पॉइंट समथिंग परसेंटेज की पोलिंग हो चुकी है। तो निश्चित तौर पर पोलिंग परसेंटेज ऐसा माना जा रहा है कि मोर देन 60% हो सकता है और हो सकता है कि नियर अबाउट 62-63% के आसपास की पोलिंग यहां पर हो। हम सीधा कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर किन मुद्दों के आधार पर उन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है, अपनी सबसे बड़ी ताकत का प्रयोग किया है। मैडम, आप क्या कहेंगी, वोट कास्ट करके आप आई हैं, क्या मुद्दे, क्या इश्यूज और सबसे बड़ा मुद्दा इस बार के चुनाव में क्या है?
मुद्दा तो वही है जो बेसिक अभी तक जो हमारी पूरी करते आए हैं अभी के नेशनल लेवल के नेता। लोकल का तो मैं नहीं कहूँगी, लोकल का मुझे ज़्यादा पता भी नहीं है, तो उसी बेसिस पे मैंने अपना वोट कास्ट किया है आज। और
तो आप ये कह रहे हैं कि नेशनल इश्यूज को लेकर के, राष्ट्र के इश्यूज को लेकर के आपने पोलिंग की है। आप क्या कहेंगे? आप हमको लगता है मंदिर होकर के आए और इसके बाद पोलिंग करने के लिए यहाँ पहुंचे हुए हैं। आज कितना सौभाग्यशाली दिन है, लोकतंत्र का ये महापर्व है और जो लोग अभी भी अपने घरों में बैठे हैं उनको अवश्य निकलना चाहिए और अपनी सबसे बड़ी ताकत का प्रयोग करना चाहिए।
ईश्वर को साक्षी मान के हमें इस ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए। और ये चुनाव किसी एक व्यक्ति का चुनाव नहीं है, ये किसी सांसद का चुनाव नहीं है, एक राष्ट्राध्यक्ष का चुनाव है। जो भी व्यक्ति हमारे भारतवर्ष को अखंड भारत बनाने में सक्षम हो और एक महान राष्ट्राध्यक्ष बन के भारत को नई ऊंचाइयों पर ले जाने में सक्षम हो, हमें उसे वोट करना चाहिए और हमने उसी को वोट किया है।
बहुत अच्छी आपने बात कही कि ईश्वर को साक्षी मान करके वोट करना चाहिए। आप क्या कहेंगे, युवा हैं, क्या सोचते हैं अपने लखीमपुर?
ठीक है उमेश, आप बातचीत करते रहिए, मतदाताओं की प्रतिक्रिया लेते रहिए, और क्योंकि उनकी प्रतिक्रिया लेना भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, वो क्या सोचते हैं, किन किन मुद्दों को जहन में रखकर वोट कर रहे हैं, ये बहुत ज्यादा मायने रखता है। आप बने रहिएगा सब तमाम सहयोगी हमारे साथ, लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों को बता देते हैं कि अभी चौथे चरण के मतदान में सियासत के किन धुरंधरों ने वोट डाल दिया है। ये आपकी टीवी स्क्रीन पर है इस वक्त जिन्होंने वोट डाला है। वेंकैया नायडू वोट डालने के लिए पहुंचे, उस दौरान की तस्वीर। अर्जुन मुंडा, मोहन यादव सीएम को आप देख सकते हैं। इसके अलावा फारूक अब्दुल्ला, उनका भी आज वोट रहा।
पवन कल्याण, असदुद्दीन ओवैसी को भी आप देख रहे हैं जिन्होंने वोट कास्ट किया है। माधवी लता भी वोट डालने के लिए पहुंची। और ये देखिए, ये उत्तर प्रदेश के भी आप देख लीजिए तमाम दिग्गज जो वोट डालने के लिए पहुंचे। जितिन प्रसाद, सतीश महाना, साक्षी महाराज, सुब्रत पाठक भी वोट डालने पहुंचे। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना आप देखिए, सहकारिता मंत्री जेपीएस राठौर, सुरेश राही जिन्होंने वोट डाला, प्रतिभा शुक्ला ने भी वोट डाला, राज्य मंत्री हैं, और bjp के विधायक सुरेंद्र मथानी भी, और रजनी तिवारी जो कि राज्य मंत्री हैं उनकी तरफ से भी वोट कास्ट कर दिया गया। और जब वो वोट डालने के लिए पहुंचे तो साथ ही साथ उन्होंने ये अपील की कि आप भी ज्यादा से ज्यादा अपने घरों से निकलिए और वोट कास्ट जरूर करें। इसके अलावा समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और कन्नौज से उम्मीदवार अखिलेश यादव को आप देख रहे हैं, उन्होंने भी वोट डाला। एआईएमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी को आपने देखा, वो भी वोट कास्ट करने पहुंचे। गिरिराज सिंह भारतीय जनता पार्टी से, वो भी बेगूसराय में वोट डालते दिखाई दिए। महुआ मोइत्रा टीएमसी के सांसद, उनकी तरफ से भी वोट यहां पर डाला गया। और अधीर रंजन चौधरी, शत्रुघ्न सिन्हा जब वोट डालने पहुंचे, वो तस्वीर भी आपकी स्क्रीन पर। ललन सिंह ने भी वोट डाला बिहार के मुंगेर में, और झारखंड के खूंटी में अर्जुन मुंडा वोट डालते हुए दिखाई दिए। और चलिए, हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं अलग अलग जगहों से, और सीतापुर से संदीप मिश्रा भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हरदोई से आशीष मिश्रा भी है हमारे साथ। संदीप के पास चलते हैं। संदीप, सीतापुर में कितना है अभी तक का मतदान प्रतिशत और क्या लग रहा है कि अभी और कितना वोटर्स पहुंच सकते हैं, मौसम क्या कहता है, तमाम चीजें बताइएगा। संदीप, आपको आवाज मिल रही है? तो लगता है आवाज नहीं पहुंच पाई है। आशीष मिश्रा के पास चलते हैं, हरदोई से जुड़े हुए हमारे साथ। आशीष, वहां की तस्वीर दिखा दीजिए, अभी तक का मतदान प्रतिशत क्या कहता है और साथ ही क्या मुद्दे लोगों के जहन में हैं जिन्हें देखकर वोट डाला जा रहा है। देवेंद्र और लोकेश है हमारे सहयोगी जो जुड़े हुए हमारे साथ। देवेंद्र के पास मैं चलती हूँ। देवेंद्र, कौन से पोलिंग बूथ पर हैं आप, जरा दिखाइए वहां की तस्वीर, और सुबह से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जरा एक्सपीरियंस भी बताइएगा कि आज का मतदान प्रतिशत क्या कहता है।
बिल्कुल, हम इटावा के राजकीय विद्यालय पर हैं जहां पर मतदान हो रहा है और जो लोग हैं वो आ रहे हैं जा रहे हैं, जो भीड़ का एक सिलसिला है वो चल रहा है। लेकिन चूंकि यहाँ पर दिन में जो गर्मी है, टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री लगभग टेम्परेचर है, उसमें जो है ज़्यादा भीड़ एक साथ तो नहीं आ पाई, लाइनें नहीं लगी, लेकिन जो आने का जाने का सिलसिला लगातार जारी है। लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, लाइन नहीं टूट रही है, लेकिन उस तरीके की लाइनें देखने को नहीं मिल रही हैं। अगर हम पिछली बार की बात करें तो पिछली बार यहाँ परसेंटेज ज़्यादा थी, इतने 3 बजे तक, लेकिन यहाँ पे इस समय परसेंटेज इस बार कम की उम्मीद जताई जा रही है। साफ तौर पर दिख रहा है कि कहीं ना कहीं गर्मी का असर है और कई और चीज़ों का है जो वोटर निकल नहीं रहे हैं। जो अगर पिछले चरणों में 3 चरणों में जो वोटर परसेंटेज कम रहा, उसी तरह यहाँ भी ऐसा लग रहा है कि वोटर परसेंटेज कम रहेगा। लोग आ रहे हैं और मतदान कर रहे हैं और उसके बाद में जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो परसेंटेज है उनकी आने जाने का सिलसिला है वो बहुत धीमे है। तो ऐसा लग रहा है कि परसेंटेज पे असर पड़ेगा और लगभग 40 डिग्री टेम्परेचर है, तो गर्मी भी है, तो इसमें कम लोग निकल रहे हैं।
ठीक है, तो कह सकते हैं यहाँ पर भी मतदान प्रतिशत काफी कम नजर आ रहा है और पहले के 3 चरणों में भी ये चीज देखी गई है, जिसे लेकर अब चर्चाएं भी काफी हो रही हैं।